हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। मैं आज मुझे एक वीडियो मिला और मैं बताना चाहूँगा हल्दी के बीज के बारे में। आ, हल्दी एक्चुअली में जो है वो उसमें जब हम प्रोडक्शन करते हैं, जब हम उत्पादन करते हैं, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो ये है, ये है मदर राइजोम। मदर राइजोम वो होता है जो जिसको हम नॉर्मली हल्दी बनाने के लिए सुखाकर या प्रोसेसिंग करके हल्दी हम बना सकते हैं। इसका प्रयोग कई बार लोग गलतफहमी में ये सोचकर करते हैं कि अगर हम बड़े साइज़ का हल्दी लगाएँगे तो हमें जो है बीज इसी के रूप के रूप में प्रयोग करना है और इससे अच्छा उत्पादन होगा। जबकि हल्दी का ये जो देख रहे हैं इसको हम बोलते हैं फिंगर्स। नॉर्मली ये जो है जो हल्दी है उसमें आपने देखा होगा कि इनमें ये जो अभी दिख रहा है इसमें आपको कहीं पर भी आँख, जिसको हम आँख बोलते हैं, वो नज़र नहीं आता है। और जो बीज के लिए प्रयोग किया जाता है वो ये है जिसको हम फिंगर बोलते हैं। एक्चुअली इसके ऊपर आपने देखा होगा कि कई सारी आँखें अपने आप विजुअल होता है, बहुत साफ दिखता है कि ये आँख है। और यहाँ से नई जो नया तना या नया पौधा जब हम मिट्टी में इसको हम लगाएँगे, दबाएँगे, तो डेफिनेटली है कि यहाँ से नया पौधा बनेगा। तो ये ध्यान रखना चाहिए कि हल्दी का बीज जो है फिंगर को ही जो आप देख रहे हैं इसी का प्रयोग हम हल्दी के बीज के लिए करते हैं। बाकी पोर्शन जब हम हल्दी उखाड़ते हैं तो उसमें से एक मोटी गट्ठी निकलती है, उसको कभी भी बीज के लिए प्रयोग नहीं करते हैं। इसे हम प्रोसेसिंग के लिए, हल्दी बनाने के लिए, हल्दी पाउडर बनाने के लिए या कुरकुमीन के लिए या हल्दी का तेल निकालने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। लोग गलतफहमी में, किसान, कई महिलाएँ खास करके जब कहते हैं कि इसको छांट के रख लेते हैं कि जितना मोटा या जितना हेल्दी होगा या जितना बड़ा होगा उतना बढ़िया हमारा हल्दी का फसल होगा। तो इस बात के लिए ये वीडियो मैं इसीलिए आप लोगों को बता रहा हूँ कि हल्दी का बीज कभी भी इसे प्रयोग ना करें। यह बीज के रूप में कभी भी बढ़िया आपको प्रोडक्शन नहीं देगा। ऐसा नहीं है कि इसको लगाने से पौधा नहीं बनेगा, लेकिन एक्चुअल जो बीज है वो फिंगर्स को ही प्रयोग में लाएं। और फिंगर जो होते हैं उस पर आँखें होती है, वो छोटा साइज का होता है, उंगलियों की तरह होता है, और उस पर उसको लगाने के बाद ही आपको हल्दी का अच्छा प्रोडक्शन मिलेगा। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को सिर्फ इतना बताना चाह रहा हूँ कि हल्दी का प्रयोग फिंगर्स के लिए, बीज उत्पादन के लिए या खेती के लिए करें। बाकी शेष जो हल्दी के उखाड़ने के बाद जो निकलता है उसको आप प्रोसेसिंग के लिए प्रयोग करें। धन्यवाद।